नमर 30 आपने एपल्स तो खाये होंगे और क्या आपको इसका अंदाजा है कि एपल्स के कितने वराइटीज होते हैं आपका जवाब 9 या फिर 10 होगा पर आप ये सुनका चौक जाओगे कि एपल की 7000 वराइटीज मिलती हैं और उसमें से बस 12 वराइटीज ही नॉर्मली मार्क चलाना नामुंकिन सा लगता है उसके चोटे और स्ट्रिप टर्न के वज़र से पर क्या आपको पता है कि अमेरिका में एक ऐसा रोड है जिसे डेथ वैली कहते हैं और ये रोड 200 किलोमीटर तक स्ट्रेट है और एक भी टर्न नहीं है और अमेरिका में बस यहीं एक ऐसी खाना मना होता है और इसे नॉर्मल पब्लिक में नहीं दिखाई जाती पर 1994 तक टीवी पर फार्ट माना था यानिए पादना मना था पर 1994 में एक फिलिम आय थी और उसमें पुंबा पहला ऐसा क्यारक्टर था डिजनी का जिसने टीवी पर फार्ट मारा और उसके बाद धीर करनी के लिए तब उसे यह पता चलता है कि वह आदमी नहीं बलकि एक और उसने अपने जंदिकी के 66 साल एक आदमी बनके बीते हैं उसका कहना है कि उसके मम्य पापा उसे बहुत छोटी उमर से लड़के जैसा ट्वीट करते थे और इसी लिए उसे कभी भी पता नहीं चला कि वह एक लड़की है नबर 26 जोज वाशिंग्टन जो थे अमेरिका के पहले प्रेजिडेंट उनको 23 से ही तीट में प्रॉबलम थी और उन्हें नकली दान यूज करने पड़ते थे प्लास्टिक के नहीं बलकि असली मास पीशियों से बने होते थे और इसी लिए उन्हें वह तो ग्राहम के बारे में असल में ये फोटोग्राफर हैं और इन्हें एक बार नदी में एक ट्रोकोडाइल मिला जिसके हलत काफी खराब थी और अल्मोस्त मर चुका था पर इन्होंने उसे बचाया और उसका ट्रीटमेंट कराया शुरू में तो उन्हें बहुत डर लगता था पर अब ये काफी अच्छी दोस बन चुके हैं और आप ये फोटो देख के बता सकती हो कि ये साथ में स्विमिंग करते हैं और कितना खुश रहते हैं क्या आपने कभी ऐसा सुना है कि ज्यादा खुपसूरत होनी के वज़े से किसी को देश छोड़ने पर मचबूर कर दिया गया हो अगर आपको लगा है कि ये क्या मजा करें पर ये सच है साओधिया अरेबिया में रहने वाले उमर बोरकान अलगाला को देश को छोड़ना पड़ा पर बस इसलिए क्योंकि बहुत ज़्याद हैं सम थे और गौर्वर्मेंट को लगा कि इनकी सुन्दरता उनके राजा को च है कि ये फॉल में बेंच भी बन जाता है और ट्रीज के लिए प्रटेक्शन भी ये टू-इन-वन वाला काम करता है कमाल का एडिया है नमबर 21 आपको क्या लगता है कि आप लग्की हो अगर हां तो जानिये सोतेस बाय के बारे में इन्होंने गार्वीज सेल की तीन डॉलर का बाउल खरी रहा था बस इसलिए क्योंकि उनको इसका डिजाइन अच्छा लगा था पर कुछ साल बाद इनको पता चलता है कि इसके असली कीमत 2.2 मिलियन डॉलर है और ये एक ओरिजनल चाइनीज मेडिटेशन बाउल है और अब ये म्यूजियम में रखा हुआ है सोचे कितना लग्की होगा और इसे बेचने वाला उतना ही अनलग्की नमबर 20 जापान में काम को इतना सीरिसली लिया जाता है कि आप सोच भी नहीं सकते और इन्हें अपने काम पर लेट पहुंचना बिल्कुल भी पसंद नहीं है और इसी लिए जापान में अगर कोई रेल्वे चीज़ों के लिके अगर हां मतलब आप और तिंक करते हो क्या आपको पता है कि जो आदमी ओवर तिंक करता है वो दरहसल अच्छे फ्रेंड्स बनाता है और वो काफी अच्छा दोस्बी होता है क्या कभी आपने विसलिंग लैग्विज के बारे में सुना है जिसमें लोग एक दूसरे से सीटी बजा के बात करते हैं यह लैंग्वेज है स्पेइन की और इसे कहा जाता है सिल्बो गोमेरो और यह लैंग्वेज बस स्पेइन के कैनारी आइलेंड पर ही बोली जाती है और इनका कहना है कि आवाज से ज्यादा तेज विसल सुनाई देती है पर इसी वजह से वह पहाड़ों पर इस लैंग्वेज का इस्तिमाल करता है नंबर 17 मैं आपको माइक्रोस्कोपिक दुनिया के सबसे अमेजिंग चीजों को दिखाने वाला हूं यह जो आप देख रहे हो यह चीटी का सल है और यह जो आप देख रहे हो यह कैट का टंग है य यानि कि रेट और आपको यह दिख्या क्या लगता है तो सोच के देखो यह असल में एक मच्छर का पैर है नंबर 16 क्या आप जानते हैं कि जो शाई पीपल होते हैं यानि कि जो लोग शर्माते हैं उन्हें टॉपिक ढूड़ने यानि कि जिससे डिलेटेड उन्हें बात कर का इराग जो देश है उसके आर्मी इस मिसाइल लॉंच करने के लिए गधूं का इस्तिमाल करती है वह लॉंचर को इनके पीट पे बांद देते हैं और फिर उसे लॉंच करते हैं उनका मानना है कि ऐसे टाइम बचता है मिसाइल को एक जगर से दूसरी जगर ले जाने में अगर हमारे जन दिन पर हमें 10 गिफ्ट भी मिलते हैं तो हमारी खुशी का ठिकाना नहीं रहता पर क्या आपको पता है कि शरले टेंपल जो कि एक अमेरिकन एक्टर्स थी उन्हें अपने आटवे जनन दिन पर उन्हें एक लाग पैंटीस हजार तौफे मिले थे अब बस आ रिजन पता है दलसल वहां मिरल इसलिए होता है ताकि अगर लिफ्ट आने में काफे टाइम लगे तो मिरल में देखके आपका वेटिंग आपको कम महसूस हो और टाइम जल्दी पास हो जाए नबर 11 मैं आपको दुनिया की कुछ सबसे पहली चीज़ें दिखाऊंगा तो क् दुनिया की सबसे पहली बाइक थी और यह जो है यह सबसे पहली कार और मशीन गं सो फोंगों तो अगर आपने यहसा पहली बार देखा है तो वीडियो को लाइक करना मत भुलना नमर टेन, स्वेट सबको आता है, इंसानों को भी और जानवरों को भी, पर क्या आपको पता है कि डॉक्स जो हैं, उन्हें बस वही पसीना आता है, जहां उनको फर ना हो, जैसे उनका नोस का एरिया, उनके पंजे और उनके कान की नीचे, बस ऐसे ही कुछ जगह हैं, और बा गलत लगता है, तो आप ही सूचिए, कि आपने आज ही कितनी बाद सोचा होगा, कि फ्यूचर में कैसे सक्सेस्फुल बनोंगा, जैसे मैं दिन में आदा टाइम यही सोचता जाता हूं, कि कब मेरे 1 मिलियन होंगे, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, नमर एट, आपने क खरीकन का शिकार हो गए, और न्यूयोक की जगर, यह लॉस्ट आइलेंड पहुंच गए थे, और उसके 25 दिन बाद यह नूयोक पहुंचे, नमर 7, क्या आपको पता है कि ग्रीस में एक स्टेट है, जिसका नाम एठोस है, जो कि उसके बाजू के पहाड माउंट एठोस के वज़े से पड़ा है, और वहां की पॉपिलेशन बस 2000 लोगों की है, पर शौकिंग बात यह नहीं है, शौकिंग बात तो यह है कि वहां की 99% पॉपिलेशन आदमी है, यानि कि 100950 आदमी और बस 50 औरते हैं, नमर 6, यह तो आपको पताई होगा कि जो हम हनी खाते हैं, वो 20 पर कि आपको पताई कि हम जो हनी खाते हैं, उनको बनाने के लिए मधू मक्गी को कितनी महनत करनी पड़ती है, एक टीसपून हनी बनाने के लिए 12 मधू मक्गी को अपनी पूरी जिवन भर काम करती है, नमर 5, गूगल हम हर एक चीज के लिए इस्तिमाल करते हैं, चाहे कु circles आपके सर्च को खा जाएंगे, और आप SQ सर्च करोगे, तो आपका Google पीज तेड़ा हो जाएगा, और अगर आप Google पे do a barrel hole सर्च करोगे, तो एक बार आप खुद ही try करके देख लो, और देखो कि क्या होता है, नमर 4, डिक्शनरी में हर एक चीज का कुछ मीनिंग होता है पर क्या आपको पता है, डिक्शनरी में एक शब्ट था, डॉट, जिसका कुछ मतलब ही नहीं होता था, और इसे घोष्ट वर्ड भी कहा जाता था, ये एक मिस्टेक थी, पर फिर भी ये कई सालों तक डिक्शनरी में था, और करीब 10 साल पहले इसे डिक्शनरी से निकाल द आती है, उसमें एक ऐसा शब्ट भी था, जिसका कोई मतलब ही नहीं था, और कहीं भी इस्तिमाल भी नहीं होते हैं, और आठ पैर, आपने सही पहचाना, ऑक्टोपस, पर क्या आपको पता है, ऑक्टोपस जो है, वो कितनी भी छोटी जगर से निकल सकता है, चाहे बले ही व कोटे होल से निकल जाते हैं, नमबर टू, दोस्तों, अगर आपने कभी भी सिक्कों को गौज से देखा होगा, तो नोटिस किया होंगे कि सिक्कों के एकदम नीचे, एंड में एक दौट होता है, पर क्या आपको पता है, यह डौट क्यूं होता है, नहीं, तो मैं बताता नमबर वन, जब भी करंसी की बात आती है, तो सब लोग काफी नाराज होते हैं, क्योंकि इंडिया की करंसी, यूएस के सामने कम है, वन आयना, इस इकोल टू सेविंटी यूस डॉलर, पर इंडिया की करंसी, सबसे कम नहीं है, पर आज आपको हम बताने वाले हैं, सबसे कम में हैं, और यही वज़ा है कि इसके करंसी इराक रियाल सबसे कमजोर करंसी है, इंडिया का एक रुपिया यहां 271 उपीज होते हैं, और यूएस का एक डॉलर, यहां 40,000 रियाल से भी ज्यादा होता है, वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और सब करके उस बगल वाले बेल आइकन को भी ओन कर लेना